Hello friends, a very warm welcome to all of you to the Success Educator. दोस्तों आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कुल्लू का part number two. Part number one हमने ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया था। हिमाचल प्रदेश का जनरल नॉलेज हम कवर कर रहे हैं Himachal Darpan Book के थ्रू, और पूरी प्लेलिस्ट का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे जाके आप प्रीवियस लेक्चर्स देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगता है तो काइंडली जो है वीडियो को लाइक ज़रूर करें और आपकी तरफ से कोई सजेशन है उसको आप कमेंट डाउन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज का लेक्चर जो है हम बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम कुल्लू की जो इकोनॉमिक जो है उससे रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो देखो सबसे पहले तो यहाँ पे अगर हम कुल्लू की बात करें तो शिमला और कुल्लू में देखो आपको जो है एप्पल्स देखने को मिलते हैं, है ना। तो एप्पल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। पहला क्वेश्चन ये पूछेगा आपको कि किसने जो है ब्रिटिश जो है एप्पल यहाँ पे सबसे पहले किसने लगाए थे, तो याद रखिएगा नाम कैप्टन आर सी ली, ठीक है। तो ये ब्रिटिश थे, कैप्टन आर सी ली ने जो है यहाँ पे सबसे पहले ब्रिटिश एप्पल लगाए थे, यानी कि पूरा गार्डन जो है ब्रिटिश एप्पल का जो है इन्होंने सबसे पहले लगाया था। और लोकेशन भी आपको याद रखना है, अगर आप एलाइड की तैयारी कर रहे हैं वहाँ पे पूछ लिया जाएगा। तो कुल्लू के बंदरोल में जो है वहाँ पे जो है इन्होंने सेब के बगीचे लगाए थे, कैप्टन आर सी ली नाम याद रखिएगा। कब लगाए थे डेट भी आप याद रख सकते हैं, 1870 में जो है इन्होंने ये काम किया था। उसके बाद देखिए दूसरा क्वेश्चन यहाँ से ये बनता है एप्पल से रिलेटेड कि लोकल थे एक यहाँ के जिन्होंने एप्पल लगाए थे, यानी कि कुल्लू के जो है ये नागरिक थे जिन्होंने जो लोकल लेवल पे जो है एप्पल्स लगाए थे, उनका नाम था पाधा बंसीलाल। पाधा बंसीलाल करके जो है इनका नाम था जिन्होंने ये काम किया। इसके अलावा देखिए मनाली में भी जो है यहाँ पे ब्रिटिश पौधे लगाए गए हैं। तो हमेशा आपको याद रखना है कि कुल्लू में जो भी आपको सेब देखने को मिलता है वो जो है ब्रिटिश जो है यहाँ पे वैरायटी के हैं। तो मनाली में किसने लगाए थे अगर क्वेश्चन आ जाए, ए टी बैनन इनका नाम था। ए टी बैनन ने जो है मनाली में लगाए हैं। तो यहाँ पे आपको फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन याद रखनी पड़ेगी, आप कैसे भी याद करें आपको रिवीजन करना पड़ेगा, ठीक है। तो 1884 में जो है इन्होंने मनाली में ए टी बैनन ने ब्रिटिश वैरायटी के पौधे लगाए थे। इसके बाद नग्गर में भी किसने लगाए, नग्गर में लगाए थे मिनकिन ने। तो ये मिनकिन आपको नाम याद रखना है। मेजर दो नाम हैं ए टी बैनन और आर सी ली। आर सी ली काफ़ी बार रिपीट होता है तो याद रखिएगा। इसके अलावा बजोरा में किसने लगाए अगर पूछ लिया जाए, बजोरा में जो है रोनिक ने लगाए थे, ठीक है, रोनिक। एंड ये जो है यहाँ पे डूंगरी में, डूंगरी जो है आपको पता है मनाली में, राइट। सो डूंगरी में किसने लगाए थे, डफ ने, डफ नाम के जो है आदमी ने जो है यहाँ पे लगाए थे। इसके बाद डुंगरी और कटरैन दो जगहों पे जो है इन्होंने लगाए थे, कटरैन में भी और डुंगरी में। तो ये दो लोकेशन पे इन्होंने लगाए थे। बाकी जो है आप देख सकते हैं मेन इंपॉर्टेंट कैप्टन आरसी ली हैं और दूसरे हैं ए टी बैनन, दोनों का आपको याद रखना है। और तीसरा बंसीलाल, लोकल लेवल पे किसने लगाए थे? पाधा बंसीलाल नाम के आदमी ने, ठीक है। तो ये बात याद रखिए। इसके बाद देखिए अंगोरा फार्म कहाँ पे है कुल्लू में, तो इसकी लोकेशन आपको याद रखना है। अंगोरा फार्म है आपका मोहल में, कुल्लू के मोहल स्थान पे जो है आपको ये देखने को मिलेगा। और ये कब एस्टेब्लिश किया गया था? 1964 को जो है इसको एस्टेब्लिश किया गया था, राइट। तो लोकेशन भी आपको याद रखना है, ठीक है। इसके बाद देखिए जो कुल्लू में है ब्राउन फिश की प्रजाति जो है सबसे पहले कौन लेके आए थे, तो नाम याद रखिएगा जी सी एल हेवल नाम के जो है व्यक्ति ने, ये बेसिकली डिप्टी कमिश्नर थे कुल्लू के, ठीक है, मनाली के। तो जी सी एल हेवल ने जो है ब्राउन फिश जो है सबसे पहले यहाँ पे कुल्लू की रिवर में डाली थी। कब डाली थी? 1909 में। तो ये डीसी थे बेसिकली वहाँ पे। और यहाँ पे उसके जो ब्राउन फिश डाली है तो यहाँ पे एक फॉर्म भी बनाया गया है, फिश फॉर्म पतली कुहल नाम से, पतली कुहल फॉर्म आपको देखने को मिलेगा। देखिए फिश फॉर्म की अगर हम बात करें तो कुल्लू में तीन फिश फॉर्म है। एक तो पतली कुहल फॉर्म है, दूसरा आपको याद रखना है नागिनी, ठीक है, और एक है मोहेली। तो ये तीन जो है फिश फॉर्म आपको यहाँ पे कुल्लू में देखने को मिलेंगे, राइट। इसके अलावा आपको याद रखना है कुल्लू मनाली जो राजमार्ग है, सॉरी कुल्लू मंडी का जो रोड है वो यूज़ कब होना स्टार्ट हुआ था, तो याद रखिए 1925 को ये यूज़ होना स्टार्ट हुआ था, राइट। इसके अलावा इकोनॉमिक चीज़ों से लेकर काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि लाइमस्टोन जो है कुल्लू में कहाँ पाया जाता है, तो लाइमस्टोन जो है दो जगहों पे पाया जाता है, एक तो लारजी में पाया जाता है, दूसरा है हारला में, ठीक है। हारला और लारजी में जो है लाइमस्टोन पाया जाता है। दूसरी बात जो पूछता है वो है कायनाइट कहाँ पे पाया जाता है, तो कायनाइट जो है पार्वती वैली जो है, पार्वती वैली में जो है आपका कायनाइट पाया जाता है। तो ये दोनों चीज़ों आपको याद रखनी है, ये प्रीवियस एग्जामिनेशन में पूछा जा चुका है ये क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स की। तो देखिए दोस्तों कुल्लू में जो है मेनली तीन इंपॉर्टेंट हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट्स हैं। सबसे पहले तो सबसे बड़ा जो हिमाचल प्रदेश का बोला जाता है पार्वती हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट। इसकी क्षमता कितनी है? दो हज़ार इक्यावन मेगावाट की जो है यहाँ पे 2551 मेगावाट की यहाँ पे इसकी कैपेसिटी है। लेकिन दोस्तों ये अभी कंस्ट्रक्शन में है, ठीक है, पूरी तरह से कंस्ट्रक्ट नहीं हुआ है, ये कंस्ट्रक्शन में है। और अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए which is the Himachal Pradesh largest hydro electric project, तो आप नाम देंगे पार्वती का। तो ये लार्जेस्ट हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है ऑफ हिमाचल प्रदेश, हिमाचल का, ठीक है। लेकिन ये अंडर कंस्ट्रक्शन है, अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, राइट।
राइट। इससे रिलेटेड देखिए आपको और चीज़ें याद रखनी है। ये जो पार्वती हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है, इसमें क्या है कि ये दो रिवर के कॉन्फ्लुएंस पे बना है। दो रिवर जो है आपस में मिलती हैं। कॉन्फ्लुएंस का मतलब होता है जहाँ पे दो रिवर मिलती हैं, वो कौन कौन सी हैं? सैंज रिवर और दूसरी है घरसा रिवर। घरसा रिवर और सैंज रिवर पे जो है ये बनाया गया है पावर जो है हाइड्रो पार्वती हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट, राइट। इसके ऊपर जो है इन्होंने तीन पावर हाउस बनाए हैं, तीन पावर हाउस बनाए गए हैं। ये थोड़ा सा डीप बता रहा हूँ क्योंकि आपका जो है इसमें अलाइड का भी कवर हो जाएगा, अलाइड से इस तरह से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। नकथाप, ठीक है, एक है सैंज और एक है आपका लारजी, ठीक है। तो तीन जो है पावर हाउस इस पे बनाए गए हैं। इससे इंपॉर्टेंट क्या चीज़ है, देखिए दोस्तों, जो पार्वती हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है इसमें पांच स्टेट को जो है इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करवाई जाती है, ठीक है। कौन कौन सी वो स्टेट हैं? एक तो है आपकी गुजरात, एक है आपका राजस्थान, एक है आपका हरियाणा, ठीक है, एक है आपका दिल्ली यूनियन टेरिटरी और एक खुद हिमाचल प्रदेश। तो ये पांच स्टेट को जो है इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करवाता है पार्वती हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट। अब देखिए ये पांच स्टेट का एग्रीमेंट कब हुआ था, ये भी आपको जो है अलाइड के एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है, यानी कि जो शिमला के एग्जाम होते हैं उसमें इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो याद रखिए 1992 को जो है ये पांच स्टेट के बीच में एग्रीमेंट हुआ है कि जो है सभी को ये यहाँ से बिजली प्राप्त होगी, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करेंगे फेयर्स के बारे में, या फिर हम बोलें फेस्टिवल्स। फेयर्स मेनली जो है यहाँ पे कौन कौन से इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहले तो देखिए जो दशहरा है, इस पे हमने पहले भी बात की पिछले लेक्चर में, लेकिन फिर से रिपीट करते हैं ताकि जो है आपको रिवाइज भी हो जाए। तो दशहरा देखिए इसमें क्या है, रघुनाथ की यात्रा निकाली जाती है। जो गॉड हैं रघुनाथ जी, उनकी जो है यहाँ पे यात्रा निकलती है इसके दिन, ठीक है। और दूसरी बात, दशहरा जो है ये कहाँ मनाया जाता है? ढालपुर मैदान जो है, ढालपुर मैदान में जो है वहाँ पे ये मनाया जाता है। इसके अलावा देखिए हडिम्बा देवी जो हैं उनकी जो अगर हम बोलें उनकी पालकी लाई जाती है कहाँ पे? रघुनाथ मंदिर में, ठीक है ना, रघुनाथ टेम्पल पे लाई जाती है। और रघुनाथ जो टेम्पल है ये कहाँ पे है? याद रखिए सुल्तानपुर में है। और किसने बनाया था? राजा जगत सिंह ने बनाया था, ये हमने पिछले लेक्चर में देखा था। दशहरे की बात करें दोस्तों, ये सात दिन चलता है और ये इंटरनेशनल लेवल का है, है ना, इंटरनेशनल लेवल का है, राइट। तो ये दशहरा से रिलेटेड जो है चार पांच बातें याद रखनी है। दशहरा किसने स्टार्ट करवाया है? ये जगत सिंह ने स्टार्ट करवाया है, ये हमने पिछले लेक्चर में भी देखा था। राजा जगत सिंह के दौरान जो है तभी से ये लगता है। आगे चलते हैं, दूसरा जो आपको याद रखना है वो है भड़ोली मेला। तो भड़ोली मेला कहाँ लगता है? भड़ोली फेयर जो है आपका लगता है कुल्लू में, राइट। और किसकी याद में मनाया जाता है, यानी कि किससे रिलेटेड है ये ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो जो परशुराम जी हैं तो उनसे रिलेटेड है ये, और ये चार दिन लगता है, फोर डेज, ठीक है। परशुराम से रिलेटेड है कौन सा मेला? भड़ोली फेयर, याद रखिएगा। इसके आगे है बूढ़ी दिवाली।
जो बूढ़ी दिवाली है इससे ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है, कहाँ पे मनाया जाता है ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो याद रखिए जो कुल्लू का निरमंड वाला एरिया है, निरमंड में जो है यहाँ पे बूढ़ी दिवाली मनाई जाती है। नेक्स्ट जो है आपका डूंगरी फेयर, तो डूंगरी मेला जो है आपको पता है जो हडिम्बा देवी है तो उनकी मेमोरी में जो है यहाँ पे लगता है, in memory of Hadimba Devi, right. ठीक है, तो कहाँ पे लगता है? मनाली में लगता है डूंगरी मेला, राइट। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे टेम्पल से रिलेटेड। जो टेम्पल आपको याद रखने हैं वो आप देख लीजिए। सबसे पहले तो यही हडिम्बा देवी टेम्पल आपको याद रखना है, हडिम्बा देवी टेम्पल। अब देखो आपको कन्फ्यूज़न हो सकता है, अगर हिडिम्बा टेम्पल आता है ना तो हिडिम्बा टेम्पल एक चंबा में भी है, लेकिन हडिम्बा देवी टेम्पल है तो आपको यहाँ ये डिपेंड करता है ऑप्शन में क्या दिया गया है। अगर हडिम्बा टेम्पल है और वहाँ पे चंबा भी ऑप्शन में है तब दिक्कत हो सकती है, लेकिन हडिम्बा देवी है तब तो मनाली में जो है ये आपको टेम्पल देखने को मिलेगा, राइट। ये टेम्पल बनाया किसने था? तो राजा राजे सॉरी राजा बहादुर सिंह ने जो है यहाँ पे इसको बनाया था। राजा बहादुर सिंह ने इसको बनाया था कब? पंद्रह सौ तिरवंजा में, 1553 में इसको बनाया गया था। जो आपका हडिम्बा देवी ये टेम्पल है ये किस स्टाइल का है? पगोड़ा शैली का है। पगोड़ा जो है स्टाइल का जो है ये टेम्पल आपको देखने को मिलेगा। अब जो आर्किटेक्चर है टेम्पल से रिलेटेड, इस पे हम सेपरेट वीडियो बनाएंगे जिसमें हम जो है सारे डिस्कस करेंगे, लेकिन यहाँ पे जो है इंपॉर्टेंट बात जो है मैंने आपको बता दी कुल्लू से रिलेटेड। दूसरा टेम्पल जो है परशुराम, परशुराम टेम्पल आपको याद रखना है कहाँ पे है, तो ये कुल्लू में है। कहाँ पे है? निरमंड वाले एरिया में। तो परशुराम टेम्पल जो है कहाँ पे है? निरमंड में है, याद रखिएगा। देखिए निरमंड को और क्या बोला जाता है? निरमंड जो है छोटा काशी बोला जाता है कुल्लू का, ठीक है ना, छोटा काशी कुल्लू का। लेकिन छोटा काशी ऑफ हिमाचल प्रदेश किसको बोलते हैं? मंडी को बोलते हैं, राइट। तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। इसके बाद जो है थर्ड जो आपको याद रखना है महिषासुर मर्दिनी। एक है महिषासुर मर्दिनी और दूसरा है आपका विश्वेश्वर महादेव। तो देखिए दोस्तों ये दोनों टेम्पल कहाँ पे है, याद रखिएगा लोकेशन बजोरा में है, ठीक है। बजोरा में जो है आपके विश्वेश्वर महादेव और महिषासुर मर्दिनी। तो ये तीन टेम्पल, चार टेम्पल आपको याद रखने हैं मेनली इससे रिलेटेड, ठीक है। इससे बाहर कोई भी क्वेश्चन आपको पूछा नहीं जाएगा, ये मैं अश्योरिटी देता हूँ आप लोगों को, राइट। <clears throat> आगे चलते हैं, इंपॉर्टेंट जो हैं प्लेसेस उनसे रिलेटेड क्या है। सबसे पहले तो मनाली, ठीक है, मनाली, मनाली से रिलेटेड क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। एक तो हडिम्बा देवी टेम्पल है, ये तो हमने देख लिया। यहाँ पे दोस्तों इंटरनेशनल स्काइंग कंपटीशन होता है, तो ये क्वेश्चन आपको पूछ लिया जाए इंटरनेशनल स्काइंग कंपटीशन कहाँ पे होता है, तो मनाली में होता है। मनाली के कहाँ पे होता है, ये सोलांग वैली जो वाला रीजन है वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। लेकिन मनाली के अंदर आता है तो हम मनाली ही देखेंगे। नेशनल वाटर स्पोर्ट्स कहाँ पे मनाए जाते हैं, वो भी मनाली में होते हैं। नेशनल वाटर स्पोर्ट्स ठीक है, वो भी जो है आपके सोलांग में मनाए जाते हैं, सोलांग में होता है, लेकिन मन, मंडी सॉरी मनाली वाले रीजन में आता है, तो इसलिए जो है यहाँ पे मनाली के अंदर ही इसको लेते हैं। इसके अलावा देखिए दोस्तों, अर्जुन केव आपको देखने को मिलेगी, जो कुल्लू मनाली राजमार्ग है उसके पास में जो है एक विलेज पड़ता है जिसका नाम है बनारा। तो बनारा विलेज नाम याद रख सकते हैं। यहाँ पे जो है अर्जुन गुफा देखने को मिलेगी जिसमें आपको श्री कृष्ण की मूर्ति देखने को मिलेगी। देखिए दोस्तों, कहा जाता है कि अर्जुन ने जो है यहाँ पे तपस्या की थी ब्रह्मास्त्र को प्राप्त करने के लिए, ठीक है ना, कृष्ण की जो है यहाँ पे तपस्या की थी ताकि उन्हें ब्रह्मास्त्र प्राप्त हो, राइट। इसके अलावा देखिए मनाली में और क्या है, very important institute of mountaineering, ठीक है, इंस्टीट्यूट ऑफ माउंटेनरिंग जो है कहाँ पे है, मनाली में है। और इससे इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है, ये तो इंपॉर्टेंट है ही कहाँ पे है, मनाली में है, लेकिन इसकी जो है यहाँ पे एस्टेब्लिश कब हुआ था, 1961 में जो है इसको एस्टेब्लिश किया गया था। तो ये भी आपको जो है याद रखना है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, एक है मणिकरण। तो मणिकरण किससे रिलेटेड फॉर्म फेमस है, तो ये फेमस है हॉट वाटर स्प्रिंग के लिए, यानी कि गर्म पानी के जिसमें हम हिंदी में चश्मे बोलते हैं, वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। कहा जाता है पार्वती नदी जो है जब बात ले रहे थे तो उस समय जो है उनके कान से जो है वो कान की जो है मणि जो है गिर गई थी पानी में, राइट। तो यहाँ पे जो है हॉट वाटर स्प्रिंग आपको देखने को मिलेगा। Next is Naggar, third one जो है लोकेशन इंपॉर्टेंट है नग्गर। नग्गर में क्या है दोस्तों, Roerich art gallery, art museum भी आप बोल सकते हो। तो रोरिच आर्ट म्यूजियम आपको देखने को मिलेगा नग्गर में। तो रो, रोरिच थे कौन बेसिकली, ये आर्टिस्ट थे, कहाँ से, रशिया से। तो जो शिमला बोर्ड है वहाँ पे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि रोरिच कहाँ से थे, तो रशिया से थे बेसिकली। और इनकी वाइफ का नाम क्या था, देविका रानी या फिर क्वीन देविका, तो इनका नाम भी आपको याद रखना है। 1942 में जो रोरिच आर्ट म्यूजियम है यहाँ पे आए थे इंदिरा गांधी, ठीक है, प्लस जो है पंडित जवाहरलाल नेहरू, इसको देखने, निरीक्षण करने, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको याद रखना है। इसके अलावा देखिए आपको याद रखना है मलाना का। मलाना इंपॉर्टेंट प्लेस है क्योंकि ये ओल्डेस्ट डेमोक्रेसी है वर्ल्ड की, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। वर्ल्ड की ओल्डेस्ट डेमोक्रेसी कौन है, मलाना विलेज मला, मलाना में है। मलाना में बेसिकली एक देवता है जिनका नाम है जामलू, ठीक है, जामलू देवता जो है यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। तो ये बेसिकली फादर किसके थे, परशुराम के, राइट। तो इनकी जो है यहाँ पे पूजा की जाती है, यहाँ से ये देवता इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा आपको जो है तीर्थन के बारे में याद रखना है। तीर्थन में क्या है आपका, ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क, ठीक है, ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क कहाँ पे है? तीर्थन में है दोस्तों, याद रखिएगा, लोकेशन इंपॉर्टेंट है। बस ये जो है आपको याद रखना है। इसके अलावा देखिए जो कुल्लू वाला जो है डिस्ट्रिक्ट, इसमें आपको लीस्ट पॉपुलेटेड जो है ना विलेजेस देखने को मिलेंगे, मतलब सबसे कम आबादी जो है विलेज की कहाँ पे है, वो आपका कुल्लू वाले रीजन पे। तो ये था आज हमारा कुल्लू का चैप्टर जो है कंप्लीट हो चुका है। हमने दो पार्ट्स में इसको जो है कंप्लीट कर दिया है। नेक्स्ट वीडियो जो है अगले जो डिस्ट्रिक्ट रहेगा मोस्ट प्रोबेबली आपका मंडी है, उसको मैं स्टार्ट करवाऊंगा, तो वो हम डिस्कस करेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा, कोई आपकी तरफ से सजेशन होगा तो कमेंट डाउन जरूर करेंगे। हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।